वेलकम तो बीट द वलेटिलिटी चैनल, आपको जैसा पता होगा कि मार्केट का आल टाइम हाई जो है वो 25,073 है, आज भी मार्केट उसको ट्राइग किया तच करने का, लेकिन एक रेजिस्टन्स फेस कर रहा है मार्केट, अपर रेजिस्टन्स जो भी फेस कर रहा है मार्के 25,080 के पास वो आपको विजिबल होगा अगर आप कल के लिए ट्रेड करना चाहते हैं तो आपको यह चीज तो पता ही है कि मार्केट ने 20 और 50 मुविंग एवरेज को ब्रेक किया और नीचे 200 मुविंग एवरेज के पास सपोर्ड ले रहा है मार्केट आप देखोगे अभी कंजिकेटिवली जो मार्केट में वॉल्यूम्स आ रहे हैं वो तीन बजे के बाद अच्छा कासा आ रहे हैं आपको पता है कि पहले भी यह मानियागा तो आज आप देखो कि 25,080 के उपर गया है और मैंने बताया था कि अगर ब्रेकडाउन होगा तो 25,010 के नीचे है जो कि ultimately at the end of the session जो साढ़े तीन बजे बंद हुआ मार्केट वो 25,000 के नीचे हुआ है लेकिन आप कल का यह मार्केट आपको डिसाइड करेगा कि 25,000 के नीचे निकल जाएगा या उपर सस्टेन करता है तो कल के लिए आप लेवल नो डाउन कर सकते हैं कल के लिए सिंपल लेवल से 25,000 के अगर नीचे रहता है मार्केट तब आप बेरिश ट्रेड लोगे मतलब आप पुट ले सकते हो फ्यूचर शॉट कर सकते हो कॉल को स स्ट्राटेजी बनाना चाहते हो तो 25,000 का स्ट्राडल डिप्लॉई कर सकते हो एकस्पाइरी के लिए और अगर आप ऊपर का ट्रेड लेना चाहते हो तो सिंपल है 25,000 40 के उपर अगर निकलता है तब ही आप इसको बुलिश मानिएगा वरना मार्केट हो सकता है साइडवेस अगर आप लेवल्स पे को रिस्पेक्ट नहीं करेंगे तो आपको लॉसी होगा बैंक निफ्टी में अगर मैं देखूं तो कल मैंने आपको जो लेवल्स दिये थे पहला लेवल दिया था 51,100 का जिसके नीचे ही आपको बेरिश ट्रेड लेना है मार्केट 51,100 के नीचे गय लेकिन आप देखोगे वापिस रिवर्सल आ गया 100 पॉइंट के बादी और उपर का लेवल देथा 51,200 एक बर जाके उस रिजिस्टेंस को फेस किया और नीचे आ गया और यहां पर अगर आप पैटन को वाच आउट करोगे तो पैटन जो है वो डबलू पैटन बना है तो पता है अगर आप डबलू पैटन को प्ले आउट करना चाहते हो तो डबलू पैटन का जो रेंज आता है वो अच्छा-कासा रेंज आता है तो आप देखोगे कि अभी मार्केट अगर बैंक निफ्टी उपर जाना चाहता है तो 51,431 तक जा सकता है तो जब डबलू पैटन को क्रोस करता है तब बुलिष ट्रेड ले सकते हो और बैरिष ट्रेड के लिए तो मार्केट ने आपको रिस्पेक्ट डिखाई दिया कि 200 के पास वो रिस्पेक्ट कर रहा है तो 51,180 के नीचे अगर जाता है तब बैरिष ट्रेड लेना जबी भी अपन इंडेक्स में ट्रे होंगे सबका अपना अपना इमोशन से तो कल के लिए अगर हम रिलाइंस को ट्रेड करना चाहते हैं तो रिलाइंस सिंपल आपको जब तक 3,010 के उपर ट्रेड करते हुए नहीं मिले तब तक आप इसमें बुलिष नहीं होंगे चेक है और यहां पे SDFC SDFC आप देखो के 1600 के पास से कितने बार ही मूफ किया है उपर जो की साइकलोजिकल लेवल है जब भी साइकलोजिकल लेवल प्ले में आता है तो मार्केट उसको रिस्पेक्ट करता है तो अगर अभी 1637 पे है तो कल के लिए अगर अपन को ट्रेड करना है SDFC को तो SDFC लास्ट में अच्छा खासा बीरिस पंद हुआ है जो आपको यह बतानी की कोशिश कर रहा है कि हो सकता है अगर कल डाउंट्रेंड आए तो SDFC उसको लीड करेगा तो कल के लिए नीचे का अगर सपोर्ट आप देखो गए तो 6.33 का है और अगर अपसाइड में आ सब्सक्राइड में आप 5-8 रुपय का मा सकते इसमें अगर आप ट्रेड करते हो तो ICIC बैंक और एक्सिस बैंक को भी आपको देखना होगा आपको यह लास्ट में देख के लग रहा हो कि ICIC कंजिकेटिवली 20 और 40 मुविंग एवरेज को जभी भी क्रॉस ओवर किया उसके चार दिन से अच्छा खासा मूव दे रहा है तो आपको लेवल पता होना चाहिए कि ICIC 1250 तक तो जाएगा क्योंकि इसका ओल टाइम है जो कि 52 वीक हाई बोलते है अपन तो कल के लिए अगर ICIC 1230 के ऊपर निकलने लग जाए तब आप इसमें बुलिश ट्रेड ली जाएगा वरना बिरिश ट्रेडी बनेगा इसमें क्योंकि अगर आप देखोगे ऊपर से यह एम पैटन बना के गी रहा है तो जब भी एम पैटन बनाता है कोई भी स्टॉक तो आपको पता है उसका लेवल अपन कैसे निकालते हैं एम पैटन निकालने के बाद एक लेवल निकलता है जो कि आप यहां पे देखोगे वो कंजिकेटिवली उसको भी रिस्पेक्ट किया है आइसी आइसी ने तो एम पैटन डबलू पैटन का बहुत ही इंपोर्टन से मार्केट में अगर आप देखोगे तो एक गाप अभी भी फिल नहीं किया और सब स्टॉक्स में आप देख लेकिन एक अच्छा कासा गाप है जिस दिन इस गाप पे इंटर करता है मार्केट उसके बाद वो बहुत तेजी से उपर जाएगा और थर्टी पॉइंट्स आपको इजली एक्सिस बैंक में मिल जाएगा तो आप इस चीज का वेट किजिए कि एक बर 1185 के उपर निकले अब लास्ट सेग्मेंट में हम लोग हमेशा यह बताते कि आपको कौन सा दो स्टॉक्स कल के लिए ट्रेड करना चाहिए तो आप एक्सिस बैंक का लेवल लिख लिए 1185 के उपवर जाएगा तभी आप इसमें बुलिश हो गए और 1177 के नीचे जाता है तभी आप इसमें ब बियाजिश अगर आप रहते हो तो हमेशा याद रहके होल नंबर के पास आपको बुक आउट कर लेना है कल के लिए जो दो ट्रेड आपको अच्छा खासा पैसा बना के दे सकता है पहला है JSW इंफरा JSW इंफरा में जब 333 के उपर निकलने लग जाए तब आप इसमें आपको इसली कमा के दे तो यह दो ट्रेड आप ले सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो आप इसको लाइक किजिए और सस्क्राइब किजिए और शेयर किजिए अपने दोस्तों के साथ वी आर नॉट सेभी रजिस्टर्ड एडवाइजर तो आप अपना रिस्क रिवाइजर एडवाइजर से कंसल्ट करके ही कोई भी ट्रेड ले चीक है और कोई भी टेकनिकल अनलिसिस सिखना चाहता है तो सटर्डे संडे हम लोग ने प्ले लिस्ट बना दिये टेकनिकल अनलिसिस की हर वीडियो दस मिनट का ही है आप उसको देखे और आपने टेकनिकल एनलिसिस की जर्नी को स्टार्ट किजिए जितना पैसा आपको मार्केट दे सकता है वो कोई भी प्रॉफेशन नहीं दे सकता है अगर आप इसको अप्रॉफेशन चुनते हैं तो लेकिन उसके लिए आपको कम से कम भी तीन साल से पांस साल सिखना पड़ेगा उसको और तब जाके आप ट्रेडिंग में माही रोपा होगे थैंक यू